हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो आज हम लोग JAC board class 8 का इंग्लिश का फाइनल एग्जाम का जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उसको यहाँ पर हम लोग देखने वाले हैं। आप देख सकते हैं कि सेशन 2021-22 से जून में आप लोगों का एग्ज़ाम होने वाला है, यानी कि कल ही आप लोगों का एग्ज़ाम है। तो यहाँ पर जो भी क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ सभी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी का आपको याद करके एग्जाम लिखने जाना है, फ़ायदे में रहिएगा। तो चलिए हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ, सभी क्लासमेट के साथ शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इस वीडियो का लाभ हो सके। तो चलिए बिना देर के हम लोग क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, what did Sindbad decide on his return from his first voyage. तो इसका आंसर आपको इस प्रकार लिखना है, Sindbad decided to spend rest of his life quietly in Baghdad. इसे आप नोट कर लीजिए, याद कर लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन है what did Mary do for fun. तो इसका आंसर हो जाएगा Mary dropped her thimble over the little ant for fun. इसे आप नोट कर लीजिए, याद कर लीजिएगा। बढ़ते हैं हम लोग तीसरा नंबर की ओर। तीसरा नंबर का क्वेश्चन देखिए, what are indigenous games. Indigenous games क्या है, या फिर what do you mean by indigenous game भी आपका क्वेश्चन में आ सकता है। तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा indigenous games are native to a region, the game originate in a particular region और country and have characteristics of its culture and traditions. इसे आप नोट कर लीजिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट फोर नंबर की ओर। फोर नंबर का क्वेश्चन देखिए, how did the birds egg look like. चिड़िया का अंडा कैसे दिखता है। तो इसका आंसर आपको इस प्रकार लिखना है, the birds egg looked like a white ball of giant size and height. इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट फाइव नंबर की ओर। फाइव नंबर का क्वेश्चन देखिए, where does the boy float his paper boats. तो इसका उत्तर आप इस प्रकार लिख सकते हैं, the boys floats his paper boats down in the running stream. इसे आप नोट कर लीजिए, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट सिक्स नंबर की ओर। सिक्स नंबर का क्वेश्चन देखिए, which games do you like to play. तो इसका उत्तर हो जाएगा kabaddi is the most popular and traditional games of India, so I like kabaddi the most. यहाँ पर आप और भी कुछ खेल का नाम लिख सकते हैं आपको जो पसंद है। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट सेवन नंबर की ओर। सेवन नंबर का क्वेश्चन देखिए, what was Mary doing. Mary क्या कर रही थी। तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका आंसर आपको इस प्रकार लिखना है, Mary was hemming a pocket handkerchief. इसे आप नोट कर लीजिए, बहुत ही छोटा सा आंसर है। बढ़ते हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर, एट नंबर। एट नंबर ये भी आपका एग्जाम के पॉइंट से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको रट कर जाना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, देखिए मैं बार बार बोल रहा हूँ, रट कर जाइएगा, आपका एग्जाम में बहुत ही काम आएगा। देखिए क्वेश्चन है, what does the boy dream at night. लड़का रात में क्या सपना देखता है। यहाँ पर क्वेश्चन है, लड़का बोट के बारे में क्या सपना देखता है, ठीक है। तो देखिए उसका उत्तर इस प्रकार लिखिएगा, the boy dreams at night that his paper boats float on and on under the midnight stars, the fairies of sleep are sailing in them and the leading is their baskets full of dreams. इसे आप नोट कर लीजिए, यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं रिपीट कर रहा हूँ, याद कर लीजिएगा। बढ़ते हैं नाइन नंबर की ओर। यहाँ पर नाइन नंबर देखिए, मैंने यहाँ पर नाइन नंबर ना देकर बस क्वेश्चन दिया है क्योंकि ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। I M P important question, जिसको आपको याद करके जाना है। क्वेश्चन है, what does the speaker thinks while loading his boat with shiuli flower. तो देखिए इसका आंसर आपको इस प्रकार लिखना है, the speaker hope that this blooms of the dawn will be carried safely to land in night. इसे आप नोट कर लीजिए, याद जरूर कर लीजिएगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है, in the poem I would choose to be a daisy, ये पोएम का नाम है। क्वेश्चन देखिए, why does a poet prefer to daisies more than the lily. Question है कि पोएट डेजी को ज़्यादा पसंद करता है लिली से, क्यों? तो इसका आंसर आपको इस प्रकार लिखना है, the poet prefer the daisies more than the lilies because it looks so meek and fair. इसे आप नोट कर लीजिए, बहुत ही छोटा सा आंसर है, दो लाइन का, याद कर लीजिएगा। अब बढ़ते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्लास सिक्स वालों के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, write five lines about your school. अपने स्कूल के बारे में पाँच लाइन लिखना है। तो सबसे पहला तो आप अपने स्कूल का नाम लिख सकते हैं, माई स्कूल नेम इज करके जो भी आपका स्कूल का नाम है वो लिखिएगा। अदरवाइज आप यहाँ पर मैं पांच लाइन जो बता रहा हूँ इसे भी आप याद कर लीजिएगा। देखिए माई फर्स्ट लाइन है, my school has a very beautiful building, ये पहला लाइन हो गया। दूसरा लाइन आई स्टडी इन, यहाँ पर के जी लिखा हुआ है, यहाँ पर आप अपना क्लास लिख सकते हैं, आप क्लास सिक्स के हैं तो I study in class six in my school, ठीक है। फिर देखिए next three number, my school classroom are very beautiful and airy. उसके बाद नेक्स्ट देखिए four number, our school has a big playground for students, चौथा लाइन हो गया। फिर पांचवा line, there is a computer lab where we use computer. ये पांच लाइन है, इसे आप याद कर लीजिएगा, एग्जाम में आएगा। अब देखिए यहाँ पर के जी लिखा हुआ है, I study in के जी, तो के जी को मत लिख दीजिएगा, आप जिस क्लास में उस क्लास को लिखिए, क्लास सिक्स। ओके, इस तरीके से आज हम लोग जैक बोर्ड क्लास सिक्स का इंग्लिश का जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था यहाँ पर हम लोग कंप्लीट कर लिए। सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सभी को आपको याद करके जाना है और अच्छे से एग्जाम लिखिएगा। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिए। और अभी तक आप मेरे चैनल को HDS TUTORIAL को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर जरूर क्लिक कर दीजिएगा। Thank you for watching my video, have a good day.
इसी प्रकार के मेरे सभी वीडियो देखने के लिए इस सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब करें और साथ ही यहाँ पर बेल आइकन को ऑल में क्लिक करें।
इसके बाद HDS TUTORIAL को टच करें, आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको प्लेलिस्ट पर टच करना है, आपके सामने कुछ इस तरीके का मेरा सारा प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगा, class six seven eight nine subject wise और चैप्टर वाइज। तो यहाँ से आप सारा वीडियो मेरा देख सकते हैं। धन्यवाद।